दोस्तों आज की इस वीडियों के लिए लिख रहे हैं वाईपियल के दुनिया के बड़े अपडेट्स दोस्तों हमारी सबसे पहले अपडेट निकल कर आ रही है कोलकता नाइट एर्रेश की तरफ से जहां पर आपको बता दे कोलकता नाइट एर्रेश ने अपने कोचिंग दिपार्टमेंट पे बड़ा बदाव कर लिया है कि उनके नए बोलिंग कोच रहने वाले हैं भरत अरून T20 World Cup तक भरत अरुन भारती टीम के बालिंग कोच हुआ करते थे जो की 2014 से थे और उनके अंदर मोहमाद समी, जस्परीद दुम्रा और साथ लो ठाकुर जिसे खिलारी ने सांदार परदरसन किया हुआ है भरत अरुन के सामिल होने के बाद या उमीद जिताई जा रही है कि आने वाले मेगा उक्सन में इनका एक बहुती बड़ा रोल रहने वाला है चली देखते हैं अपना दूसरा अप्डेट अपना नाम दे चुके हैं लेकिन अब आईपियर खिलने को लेकर वह पुनर विचार करने वाले है आईपियल में पार रहने अपना नाम को रद कर वाले पिछले साल मार्क उड़ ने अपना नाम नहीं दिया था दोस्तों आगे बने से पहले मैं आपको भारत के सबसे बड़ी gaming platform के बारे में बताना चाहूँगा जिसका नाम है Ready Anna, यह साल 2010 से बने हुए हैं, यहाँ आप 160 प्लस games खेल सकते हैं, इनके पास 15 प्लस websites हैं, 100 से भी जादा branch हैं के अंदर, आपको यहाँ पर 24-7 withdrawal मिलता है, आप इनको contact कर सकते हैं, वाटसेप पर और सभी डीटेल ले सकते हैं, इसके साथी नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, जहाँ पर आप काफी सारा डीटेल इनके बारे में जान सकते हैं, इसके साथी payment proof भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा, तो अभी स्क्रीन पर दिएगे अबला साथ विकेट से गवा दिया, इसके साथी सीरीज को दो एक से हारा है, और अब भारत और साथ अफरीका की बीच वन टी मुकाबले सुरू होंगे, जिसकी सुरूआत उनेह जनवरी से होगी, और भारत और साथ अफरीका से जुड़े हुए, सभी तरह की अपडेट्स अंजरूनी लड़ाई में लगे हुए हैं, और अब यहां लगभग कनफर हो चुका है कि एहमताबाद की टीम में रासित खान जाएंगे, और इसको लेकर अकाश चोपरा ने कहा है कि एक तरह से रासित खान यदि एहमताबाद की टीम में जा रहे हैं, तो यह एक चूरी रासित खान क्या सही चौइस हैं एहमताबाद की टीम के लिए, या तो फिर उन्हें लखनाओ की टीम में रहने चाहिए, हमें एक कमेंट में ज़रूर बताईगा, यह देखते अपना चाटा अपडेट, दोस्तों को बताने चाहिएंगे, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नया द्यक्ष, रमीज राजा ने एक प्रोपोजल सेंड किया हुआ है, आईसिसी को जहांपर उन्हें यहां कहाएं कि आईसिसी को चार टीमों का T20 स्रीज करवाना चाहिए, जिसमें कि पाकिस्तान, इंग्लेंड, और भारत सामिल हों, और इससे जो भी बेनिफिट होगा, हलांकि फाइनेंस अस्ट्रक्चर की हमारे मुताबिक, बीसे से को जरूरत है नहीं, पाकिस्तान किर्केट बोर्ड को ज़्यादा जरूरत है, अब देखना कफी ज़्यादे इंट्रेस्टिंग होगा कि क्या रिप्लाइ करते हैं ICC इनके इस प्रोपोजल पर, चली देखते पक्षे हैं, उन्होंने अपना रिटार्मेंट वापस ले लिया है, लेकिन अभी तक उसे स्रिलंगजन क्रिकेट बोर्ड ने अप्रूव नहीं किया है, इन में से कुछ खिलारियों ने जैसे के वेडी विलियर्स और क्रिस मौरिस ने अचानक से सन्यास लेकर कुछ टीमों आपको पूरे साल का जो सेड्यूल होता है, उसे बहुत पहले ही यहाँ पर बताया था और अपने टेलिग्राम चैनल पर भी सेयर किया था, और आप जो टीट्वेंटी वर्ल्ड कप होने वाला एक टूर और नौमबर की बीच उसका जो सेड्यूल है, वह 21 जन्वरी को रिल और इसका PDF हमारे टेलिग्राम चैनल से भी आप डाउलोड कर पाएंगे, जब भी निकलेगा तब, तो हमारे साथ बने रहें और हमारे टेलिग्राम चैनल को जुरूर जोइन करें, तो दोस्तों यहाँते आज की IPL के बड़े अपडेट्स, ऐसे वी वीडियोज अपक्लिम हर रोज लाते हैं, तो हमारे साथ बने रहें, मिलते हैं अगली इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए धानिवाद